Hello friends, I am Rahul and आज हम पढ़ेंगे To be Present Sentence. जैसा कि आप लोगों ने कल जो नाउन और एडजेक्टिव बिल्कुल साधारण रूप से सिंपल तौर से नाउन और एडजेक्टिव हमने पढ़े थे, तो आज हम पढ़ने वाले हैं To be Present Sentence. उससे पहले कि आज मैं बता दूं कि आज, अ, मेरा मन थोड़ा ठीक नहीं है, क्योंकि हमारे देश में जो रेप जैसी जघन्य अपराध होते रहते हैं उसको लेकर एक मेंटेलिटी है कि लोग इसमें कास्ट और जाति देखकर लोग विरोध करने आते हैं। तो इसी के तौर पर लगभग पंद्रह बीस दिन पहले अब तो न्यूज़ मीडिया में भी आने लगा कि एक बैकवर्ड समाज की लड़की जिसका नाम मनीषा था, उसके साथ ब्रूटली तौर पर उसके साथ रेप किया गया, उसकी कमर तोड़ दी, उसकी जीभ काट दी और कल परसों उस, उस बहन की मृत्यु हो गई। तो हम देखते हैं कि कितनी ज़्यादा समस्याएं देश में हैं कि जितनी भी अपराध होते हैं वो जाति और धर्म देखकर किए जाते हैं। तो इसी के तौर पर, अ, आज मेरा मन थोड़ा ठीक नहीं है, लेकिन फिर भी मैंने सोचा कि I should make video today because it is the very necessary, क्योंकि जब तक शिक्षा का प्रसार प्रसार अच्छी तरीके से नहीं होगा समाज आगे नहीं बढ़ सकता है। तो ऐसी जो घटनाएं होती रहती हैं हमें इनका विरोध जरूर करना चाहिए। हमें जाति धर्म नहीं देखना चाहिए, क्योंकि जो भी प्रकार की घटनाएं होती हैं वो जाति धर्म देखकर की जाती हैं। और ख़ासकर कि जो, जो शेड्यूल कास्ट है और जो, जो हम बोलते हैं कि जो लोअर कास्ट पीपल, उनके साथ ज़्यादातर अन-, अन्याय अत्याचार जैसी घटनाएं होती रहती हैं। तो मेरा अनुरोध है कि आप we are Indian firstly and lastly, तो हमें पहले और अंतिम भारतीय रहना चाहिए। तो इस भारतीय हो, हो, होने के नाते, इंडियन होने के नाते हमें ऐसी घटनाओं का विरोध करना चाहिए, विरोध करना चाहिए, ताकि जो अपराधी लोग हैं उनके मन में एक भय हो सके कि अगर मैं कुछ अपराध करता हूं तो पूरा देश एक साथ खड़ा हुआ। तो इसी के साथ ही, अ, मैं क्लास अपनी स्टार्ट करता हूं। तो आज हम पढ़ेंगे to be verb sentence, TobePresent के। उससे पहले आप लोग जो कुछ मीनिंग देख रहे हो या प्रोनाउन देख रहे हो, जो, जो भी आप बोल सकते हो देख रहे हो, तो आपको इसका स्क्रीनशॉट लेना है। लेकिन मैं थोड़ा सा क्लियर कर दूँ कि आई का मतलब होता है मैं, यू का मतलब तुम या तुम्हारे, बी मतलब होता है हम या यहाँ हमारे, दे मतलब होता है वे या उन्हें, दीस मीन्स होता है ये या इन्हें, दोज मीन्स होता है वो या उन या इन, या दिस मीन्स होता है यह, ही मतलब होता है वह या उसे, ही का प्रयोग हम पुरुष के लिए करते हैं। और शी, शी का मतलब होता है वह मतलब महिला, फीमेल, फीमेल के लिए शी यूज़ करते हैं, इसका मतलब वह होता है। जो इट है, इट का मतलब भी वह होता है, लेकिन इसका डिफरेंस है जानवरों, एनिमल्स और निर्जीव, जो निर्जीव वस्तु हैं उनके साथ हम वह का उपयोग करते हैं। ऐसी डैट, डैट है जो, डैट का प्रयोग हम निर्जीव वस्तुओं और निर्जीव और जानवरों के लिए हम उपयोग करते हैं। तो ये छोटी सी जो हिंदी मीनिंग है टेबल हम कह सकते हैं, क्योंकि आगे हम यूज़ करेंगे पूरे सेंटेंसेस में। और आपको इसका स्क्रीनशॉट, अच्छा सा स्क्रीनशॉट ले लीजिए ताकि मैं आपको आगे बढ़ा सकूं। ओके, सो आई होप आप लोगों ने इसका स्क्रीनशॉट ले लिया होगा। तो इसके बाद हम आगे बढ़ते हैं, टू बी वर्ब के सेंटेंसेस देख, देखते हैं कि टू बी वर्ब के सेंटेंस आखिर बनाए कैसे जाते हैं। आप लोगों ने कल नाउन और एडजेक्टिव पढ़ लिया है, तो टू बी वर्ब के सेंटेंस वैसे ही हैं, नाउन और एडजेक्टिव से संबंधित है जैसा, और इसकी पहचान है। तो सबसे पहले हम इसकी पहचान की बात कर लें तो इसकी पहचान है, इसकी पहचान क्या है, हा, है, सॉरी, है या हो या फिर होता है। ओके, और भी जो पहचान होगी वो आगे आपको बता दी जाएंगी। तो सेंटेंस के तौर पर हम बोल सकते हैं कि वह ईमानदार है, हम अकेले हैं, तुम अमीर हो। हम किसी का नाम भी यूज़ कर सकते हैं, जैसे कि मनीषा मासूम है। तो इस प्रकार के सेंटेंस हम यूज़ कर सकते हैं। और जैसे दूध सफ़ेद होता है, गांव खुशहाल होता है। तो इस प्रकार के जो सेंटेंस एग्जाम्पल के तौर पर मैंने चार और छः सेंटेंस लिए हैं कि, कि वह ईमानदार है, हम अकेले हैं, तुम अमीर हो, मनीषा मासूम है, दूध सफ़ेद होता है, गांव खुशहाल होता है। तो इस प्रकार के सेंटेंसेस हम to be verb के माध्यम से बना सकते हैं। और एक दो सेंटेंस और ले लो। मैंने लिखा पेन लाल है, ठीक है, तो इस प्रकार हम बोल सकते हैं। जैसे मैंने नाउन और मैंने एडजेक्टिव बताया था, तो ये नाउन है, पेन नाउन है और एडजेक्टिव, एडजेक्टिव लाल है, तो ये नाउन है, ये है एडजेक्टिव। तो इस प्रकार के हम सेंटेंस का हम यूज़ करना सीखेंगे कि आखिर हम यूज़ करना कैसे करना है। और इससे पहले जो कुछ सेंटेंसेस में नियम बोल लो या फिर रूल्स बोल लो, बोल सकते हैं कि हम इनका उपयोग कैसे करेंगे। तो जो हेल्पिंग वर्ब यूज़ करते हैं, जैसे मैंने लिखवाई थी, तो ही, she, it और सिंगुलर, सिंगुलर के साथ हम यूज़ का, सॉरी, इसका प्रयोग करते हैं। और आई के साथ प्रेजेंट में एम का प्रयोग होता है। I, we, sorry, we, they, you, those, E T C तथा प्लूरल के साथ, प्लूरल के साथ हम आर का प्रयोग करते हैं, ए आर ई आर का प्रयोग हम करते हैं। तो I hope आप लोग समझ गए होंगे कि ही, she, it तथा सिंगुलर के साथ इसका प्रयोग करेंगे, आई के साथ एम का प्रयोग करेंगे, we, they, you, those, these और तथा प्लूरल के साथ हम किसका आर का उपयोग करेंगे। सिंगुलर का मतलब समझ लो, सिंगुलर मतलब होता है एक वचन, मतलब जैसे पेन है तो पेन एक है, लेकिन मैं बोलूँ ये कितनी पेन है, दो या दो से अधिक है, तो उसको हम प्लूरल बोलते हैं। और जैसे घर है तो एक घर प्लूरल होगा, सिंगुलर होगा, लेकिन कई सारे घर हों तो हम उन्हें प्लूरल में काउंट करते हैं, बहुवचन में काउंट करते हैं हम कह सकते हैं। तो इस प्रकार हम सेंटेंसेस, हम ये एग्जाम्पल हैं और मैं बताता हूँ सेंटेंस आखिर बनाए कैसे जाते हैं। तो सबसे पहले मैं बता दूँ, सेंटेंस जो अपन सीखेंगे, अपन छः प्रकार के सेंटेंस सीखेंगे। कितने प्रकार के? छः टाइप के सेंटेंस, सॉरी छः प्रकार के सेंटेंस अपन सीखने वाले हैं। जैसे मैंने लिखा वह ईमानदार है, वह ईमानदार है, तो ये ये हो गया, इसको हम अफर्मेटिव बोलते हैं। फिर मैंने लिखा वह ईमानदार नहीं है, वह ईमानदार नहीं है, तो इसको हम नेगेटिव बोलते हैं, नेगेटिव सेंटेंस। क्या वह ईमानदार है?
इसको हम इंट्रोगेटिव सेंटेंस बोलते हैं। ओके, क्या वह ईमानदार नहीं है? क्या वह ईमानदार नहीं है? इसको हम इंट्रोगेटिव नेगेटिव सेंटेंसेस बोलते हैं। अब जो, जो मैं फोर्थ बताने वाला हूँ, सॉरी फिफ्थ बताने वाला हूँ, वो हो सकता है वह ईमानदार क्या या कब, इससे देखो कॉल क्यों या फिर ईटीसी है, तो इसको हम बोलते हैं question word, question word interrogative sentence. तो ये नाम है। फिर मैंने लिखा वह ईमानदार, वह ईमानदार कब या क्यों इत्यादि क्वेश्चन वर्ड आ सकते हैं। कैसे हैं, क्यों है, क्यों नहीं है, सॉरी क्यों नहीं है, तो इसको बोलते हैं question word, question word interrogative negative sentence. तो अपन हम लोग छह प्रकार के जो सेंटेंसेस हैं उनको बनाना हम सीखेंगे। जैसे लिखा मैंने वह ईमानदार है, ये हो गया अफर्मेटिव। वह ईमानदार नहीं है, इसका बोलेंगे हम नेगेटिव सेंटेंस। क्या वह ईमानदार है, इसको हम बोलेंगे इंटेरोगेटिव सेंटेंस। क्या वह ईमानदार नहीं है, इसको हम बोलेंगे इंट्रोगेटिव नेगेटिव सेंटेंस। वह ईमानदार क्यों हो, तो सेंटेंस का नाम है, इसको मैं थोड़ा सा क्लियर कर दूँ। हम्म। Question word, question word interrogative, I N T in I N T R interrogative sentences. और वह ईमानदार कब या क्यों नहीं है, क्वेश्चन वर्ड इंटरोगेटिव सेंटेंस। तो मैंने जो यहाँ कब क्यों और क्यों लिखा है, तो यहाँ इसको हम बोलते हैं क्वेश्चन वर्ड या प्रश्नवाचक। तो क्या, क्यों, कैसे, कब, कब तक, कहाँ तक, कितने समय तक, यह हम यहाँ जो, जो क्वेश्चन वर्ड वाले हैं जो दो में हम लोग कर सकते हैं, तो वो हम आगे सीखेंगे। तो यह जो छह प्रकार के सेंटेंस हम बनाना सीख रहे हैं, तो ये इसका इंट्रो था। हम ऐसा सेंटेंस हम बनाएंगे। तो एक बार आप इसका स्क्रीनशॉट ले सकते हैं। तो मैं वन टू थ्री ओके, Okay, so I hope आप लोगों ने इसका स्क्रीनशॉट अच्छे से ले लिया होगा और फिर हम इसको सेंटेंस बनाना स्टार्ट करते हैं। आखिर हम सेंटेंस बनाते कैसे हैं, तो मैं सिर्फ जो छह प्रकार के सेंटेंस हैं इसको मैं रब करता हूँ, बाकी ये लिखा रहने देता हूँ। ओके, सो लेट्स स्टार्ट। तो मैंने यह आपको बताया छह प्रकार के सेंटेंस। तो इसके बाद हम जो स्ट्रक्चर्स हैं, क्योंकि जैसे मैथ्स में फार्मूला रहता है, इसी प्रकार इंग्लिश को सेंटेंसेस बनाने के लिए, वाक्य बनाने के लिए, ट्रांसलेशन करने के लिए हमें फार्मूलाज की आवश्यकता पड़ती है। तो हम यह फार्मूला हम यहाँ जिक्र करेंगे। तो फार्मूला सबसे पहले है इसका subject plus is oblique am oblique are plus noun adjective, noun adjective negative बनेगा। सब्जेक्ट थोड़ी जगह स्पेस कम है इसलिए मैं सब्जेक्ट को शॉर्ट लिख रहा हूँ, ऐसे भी sub plus is am are plus noun को एन ले लेता, ये लेता हूँ, नाउन को एन लिख रहा हूँ क्योंकि जगह की थोड़ी सी कमी है बोर्ड पर, बोर्ड छोटा है। फिर हम लिखते हैं इंटरोगेटिव में is am are plus subject noun adjective, इसके बाद is am are plus subject plus not plus noun adjective. इसके बाद हम देखेंगे क्वेश्चन वर्ड, तो इसको मैं क्यू डब्ल्यू लिखता हूँ शॉर्ट फॉर्म में। Question word plus is am are plus noun adjective, Q W question word plus is am oblique are, ठीक है, plus subject plus not plus noun adjective. Sorry यहाँ पर सब्जेक्ट लिखना भूल गया, तो मैं यहाँ सब्जेक्ट कर देता हूँ सबसे पहले, subject plus noun adjective. Okay, so six type के जो स्ट्रक्चर्स हैं जो हम इसको सेंटेंसेस बनाना सीखेंगे कि subject plus is am are plus noun adjective. तो जब हम सेंटेंस बनाना स्टार्ट करेंगे तो इसमें जो ऑब्लिक लगा है, जो तिरछा वाला डंडा है, तो क्या तो इज आएगा या फिर या एम आएगा या फिर आर आएगा, दो में से तीन में से एक आएगा। तीन में, तीनों में से अपन को एक ऑप्शन चूज करना है। तो मैंने पहले बता दिया है आपको कि ही, she, it और सिंगुलर के साथ क्या लगता है, इज लगता है, ठीक है, यहाँ इज लगाएंगे। और आई के साथ हम एम लगाएंगे अगर सब्जेक्ट I रहेगा, मतलब जो आगे है उसको सब्जेक्ट बोलते हैं। तो आई अगर पहले है तो आई के साथ हम एम लगाएंगे। We, they, you, those, these, एटसेट्रा या फिर प्लूरल के साथ हम आर का प्रयोग करेंगे, ए आर ई। तो I hope आप लोग अच्छी तरीके से समझ गए होंगे कि आखिर हमें सेंटेंसेस बनाने कैसे हैं, कैसा हमें यूज़ करना है। तो इससे पहले जगह की थोड़ी सी कमी है तो मैं इसको फिर से इसको रब करना पड़ेगा मेरे को, क्योंकि थोड़ी सी दिक्कत है। तो मैं एक सेंटेंस रहने देता हूँ, उसके बाद मैं आपको सेंटेंस बनाना बताता हूँ कि आखिर सेंटेंस कैसे बनाए जाते हैं। तो सबसे पहले मैंने लिखा वह ईमानदार है, तो वह, वह मीन्स ही। अब अगर यहाँ, यहाँ फीमेल का सेंस आ रहा होता तो हम यहाँ क्या लगाते, वहाँ पर शी लगाते। तो वह ईमानदार है तो मतलब मैंने लिखा ही इज़, इज़ क्यों लगाया, क्योंकि ही के साथ क्या लगेगा, इज़। ये देख लो भाई लोग, ठीक है। तो इसका किसका उपयोग हो गया, इज़ का। तो ही इज़, ईमानदार की मीनिंग क्या होती है, ऑनेस्ट। He is honest. एक सेंटेंस बन गया। उसके बाद हम नेगेटिव बनाना है, तो कैसे बनेगा, वह ईमानदार नहीं है। तो कैसे बनेगा, वह ईमानदार नहीं है। और याद रखना सेंटेंस हमेशा आपको हिंदी और अंग्रेजी में बनाना है। आपको, आपको सेंटेंस को सिर्फ इंग्लिश इंग्लिश में नहीं बनाना, आपको हिंदी और अंग्रेजी में दोनों में प्रॉपर रूप से ट्रांसलेशन होना चाहिए। तो मैंने लिखा ही इज़, अब इसके बाद क्या लगता है, नॉट लगता है। यहाँ मैंने थोड़ा गलती कर दी, यहाँ नॉट लगाना है। तो ही इज़, ही के साथ यदि लगता है ही इज़ के बाद नॉट, तो ही इज़ नॉट ऑनेस्ट बन गया। फिर हम बनाएंगे क्या वह ईमानदार है, क्या वह ईमानदार है, बनेगा is he honest. According to structures आपको बनाने हैं, स्ट्रक्चर्स है इज ही ऑनेस्ट। अब बनाएंगे हम क्या वह ईमानदार नहीं है, क्या वह ईमानदार नहीं है, कैसे बनेगा, इज ही नॉट ऑनेस्ट. एक बार स्ट्रक्चर देख लो, यहाँ पर अपन क्वेश्चन वर्ड है, तो एक बार स्ट्रक्चर देख लो आप। तो यही है ना, इज के बाद सब्जेक्ट के बाद नॉट, ठीक है। पर मैंने कहा वह ईमानदार क्यों है। अपन, अपन लोग पूछते हैं ना कभी कभी, तुम ईमानदार क्यों हो भाई, तो बना सकते हैं क्यों है, why is he honest. आप किसी किसी से ये भी पूछ सकते हैं, तुम ईमानदार क्यों नहीं हो, तो तुम सॉरी वह ईमानदार क्यों नहीं है। यहाँ पर थोड़ा स्पेस कम है तो हम यहाँ पर लिखेंगे तो क्या आएगा, why is he not honest. It is very easy, बहुत ही ज़्यादा आसान है। I hope आप लोग समझ गए होंगे कि सेंटेंस TobePresent के सेंटेंस, to be verb के सेंटेंस आखिर बनाए कैसे जाते हैं। तो बिल्कुल इजी है। वह ईमानदार है, he is honest. वह ईमानदार नहीं है, he is not honest. क्या वह ईमानदार है, is he honest. क्या वह ईमानदार नहीं है, is he not honest. तो हम बिल्कुल आसानी से बना सकते हैं। वह ईमानदार क्यों है, why is he honest. वह ईमानदार क्यों नहीं है, why is he not honest. तो इसी प्रकार हम जो वर्ब है, चाहे ही है, शी है, दे है, आई है, वी है, दी है, यू है, किसी का भी हम उसका ट्रांसलेशन कर सकते हैं। It is very easy. और मैं एक और आपको बात बता दूं कि आप लोग सोच रहे हो नाउन कहाँ है, सब्जेक्ट कहाँ से आ गया, तो मैं बता दूं कि नाउन का यूज़ हम सब्जेक्ट के ऑब्जेक्ट के जगह पर कर सकते हैं, प्रोनाउन की जगह कर सकते हैं। तो ये जो ये प्रोनाउन है सब, अब नेक्स्ट क्लास में प्रोनाउन पढ़ेंगे, ये ख़त्म हो जाएगा टू बी वर्ब। तो यह सब प्रोनाउन है, मैंने सिर्फ इसकी हिंदी मीनिंग बताई, लेकिन प्रोनाउन के तौर पर हम कर सकते हैं सब्जेक्ट के। तो प्रोनाउन के तौर पर अगर जैसे मैं हूँ तो मेरा नाम राहुल है, तो मैं अपने आप को आई बोलूँगा, अंडरस्टैंड। जैसा उसका नाम मनीषा है तो उसके लिए हम किसका प्रोनाउन कर, यूज़ करेंगे, शी का यूज़ करेंगे। तो यही प्रोनाउन है, नाउन ही प्रोनाउन हम बोल सकते हैं। तो I hope आप लोग समझ गए होंगे कि नाउन, अ, to be verb के सेंटेंस आकर हमें बनाने कैसे हैं। और आपको यह वीडियो कैसी लगी आप कमेंट बॉक्स में बता सकते हैं। और इसमें कोई भी डाउट हो, ग्रुप का नाम है everybody can learn English ECLE, और ग्रुप का जो लिंक है आपको जो वीडियो का सेक्शन नीचे वाला डिटेल वाला सेक्शन रहता है, आप वहाँ टैप करोगे तो वहाँ आपको ईजिली उपलब्ध हो जाएगा। और आपको जो भी डाउट हो, किसी भी प्रकार का डाउट हो, आप लोग या तो कमेंट बॉक्स में पूछ सकते हैं या फिर जो ग्रुप है ECLE उसको ज्वाइन करके आप वहाँ डाउट पूछ सकते हैं। और आपके लिए होमवर्क भी है कि मैंने जितने भी सेंटेंस आपको बनाए थे, चार या छः सेंटेंस बताए थे, वो होमवर्क आपको यह है कि उसको सेंटेंस को आपको कॉपी में बनाने, उसकी फ़ोटो खींचने हैं, उसके बाद हम प्रैक्टिस करेंगे। तो प्रैक्टिस करेंगे, एक मैं फार्मूला बताते, नमूना बता देता हूँ कि जैसा मैंने बोला कि क्या मैं अमीर हूँ, तो बोलोगे I am rich, मैं अमीर नहीं हूँ, I am not rich. क्या मैं अमीर हूँ, एम आई रिच। क्या मैं अमीर नहीं हूँ, Am I not rich, मैं अमीर कब हूँ। When am I rich, मैं अमीर कब नहीं हूँ। When am I not rich. तो आप लोग भी इस ऐसे ही ट्रांसलेशन करोगे इसका, आई होप। तो लेकिन सबसे पहले हम सेंटेंस को बनाना सीखेंगे, उसकी प्रैक्टिस करना सीखेंगे। तो आपको यह वीडियो कैसे लगी आपको कमेंट बॉक्स में बताना है, और आप समझते हैं कि यह वीडियो आपके लिए हेल्पफुल है और यह इस वीडियो को और लोगों तक भी पहुंचना चाहिए, इस चैनल को आगे बढ़ाना चाहिए। तो मेरा विशेष अनुरोध है कि आप इस वीडियो को शेयर करें अपने दोस्तों तक, अपने रिश्तेदारों तक, और उनको भी जानकारी दें। बिल्कुल इजी वे में सीख रहे हैं और यहाँ मतलब ऐसा नहीं है कि बिल्कुल एडवांस लेवल इंग्लिश बोलकर सिखाई जाए, बिल्कुल हिंदी में आपकी भाषा में बिल्कुल आसानी से आप अंग्रेजी सीख सकते हैं। तो आपको एक वीडियो कैसे लगी कृपया कमेंट बॉक्स में बताएं, और यदि आपने अभी तक चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है तो कृपया चैनल को सब्सक्राइब करें और जो बेल आइकन है ऐसी वाली उसको भी दबा लें, वहाँ पर ऑल पर क्लिक कर देना सब्सक्राइब करके, ताकि जो भी वीडियो बने उसकी लेटेस्ट इन्फॉर्मेशन आपकी मोबाइल तक टाइम पर पहुंच सके। तो थैंक्स फॉर वॉचिंग, कल मिलते हैं।